SSC का आएगा तो उस समय उसकी तैयारी फास्ट कर देंगे। इतना video डाल चुका हूँ कि bihar ssc का अगर पढ़ के जाइएगा तो हो जाएगा। और इसीलिए ssc का आज जो है नोटिफिकेशन आ चुका है, देखिए रहे हैं। तो CHSL का जो है शुरुआत करने जा रहे हैं। तो oneliner भी होगा, इसका मॉक टेस्ट मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा किरण प्रकाशन का, जो ssc में आज तक आया है सारा होगा, जो कि कुछ video डाल चुके हैं, कुछ video बचा हुआ है। तो टॉपिक बाय टॉपिक चलेगा, भूगोल, ज्योग्राफी, history, मतलब भूगोल का ज्योग्राफी चलेगा, मतलब भूगोल ज्योग्राफी एक ही है, फिजिक्स चलेगा, केमिस्ट्री चलेगा, इस तरह का सारा video चलेगा। तो मॉक टेस्ट में भी चलेगा और ये चलेगा। तो आज से कंटिन्यू चलेगा, तो आप सब्सक्राइब लाइक करेंगे, ठीक है। और कंटिन्यू चलने के लिए आपका सपोर्ट का ज़रूरी है, तो इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करेंगे। चलिएगा इसमें शुरुआत करते हैं सूफी संत से, ठीक है। सूफी संत से है, फास्ट चलेंगे, ठीक है। oneliner question है, जो जो ssc में पूछता है, जो आज तक पूछा है, वो सारा क्वेश्चन इसमें आपको मिल जाएगा। ये ज़बरदस्त बुक है मेरे दोस्त, ये आप, आप देख सकते हैं, इसका थंबनेल मैं लगा दूंगा। ये कोई भी एग्ज़ाम आप अगर देना चाहते हैं ना, ये बुक अगर आप देख के जाइएगा तो आप समझ जाइए कि आप बहुत ज़बरदस्त सक्सेस होइएगा, इसमें कोई रोकेगा नहीं। और बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करिएगा, ओके। चलिएगा, क्योंकि कोशिश तो करूँगा कि आवाज़ को कम कर दूँ, लेकिन चलिए ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है कि सूफी सिलसिला, ठीक है, संप्रदाय मूलतः संबंधित है, तो इस्लाम से संबंधित है, आपको पता है। और ये क्वेश्चन पूछ चुका है ssc, याद रखिएगा, ठीक है। तो सूफी सिलसिला संप्रदाय मूलतः किससे संबंधित है? तो इस्लाम से संबंधित है, क्लियर हो गए। आगे यहाँ पे देखिएगा कि इस्लाम रहस्यवादी आंदोलन को कहा जाता है, तो इस्लामी जो रहस्यवादी आंदोलन को कहा जाता है सूफी आंदोलन भी कहा जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये पूछता है। आगे सवाल है कि किसने वहदत उल वजूद अथवा ईश्वर की एकता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो वो कोई और नहीं, एक अरबी हैं जो कि इब्नुल अरबी कहा जाता है, इब्नुल अरबी कहा जाता है इन्हें, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, सूफीवाद की कौन सी जो है सीढ़ियां हैं, बताइएगा। सूफीवाद की कौन सी सीढ़ियां हैं? तो याद रखिएगा फना, याद रखिएगा फना फिस शेख है, और फना फिर सल है, और फना फिल्हा, ठीक है, फना फिल्लाह, ठीक है, याद रखिएगा ये है। आगे चलते हैं, आगे सवाल देखिएगा यहाँ पे कि अबुल फजल ने चौदह सूफी सिलसिलाओं का उल्लेख किसमें किया है? तो याद रखिएगा आईने अकबरी में, ठीक है, अकबर का जो किताब है आईने अकबरी, अकबर के नाम पे, तो उसी में ये किया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है, आगे सवाल क्या बनता है कि भारत में किस सूफी सिलसिले को सर्वाधिक लोकप्रियता मिला है? तो याद रखिए चिश्ती, सूफी चिश्ती जो होते हैं ना, चिश्ती, उनको ज़्यादा मिला है यहाँ भारत में, ठीक है। आगे चलेंगे, चिश्ती सिलसिला मतलब संप्रदाय कहा जाता है इसे, ठीक है, का मुख्य केंद्र था कौन? अजमेर। अजमेर का नाम सुने ना वहाँ, ठीक है, याद रखेंगे। भारत में यहाँ पे देखिए, भारत में चिश्ती सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? ठीक है, तो भारत में चिश्ती सिलसिला का प्रवर्तक कौन थे? तो ख्वाजा मुउद्दीन चिश्ती थे, हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ख्वाजा मुउद्दीन चिश्ती थे, हमेशा ध्यान रखिएगा। तो भारत में चिश्ती सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? तो ख्वाजा मुउद्दीन चिश्ती हैं, हमेशा ध्यान रखना है। आगे सवाल देखिएगा कि वह सूफी संत जो मानता था कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का मार्ग है, तो याद रखिएगा ख्वाजा मुउद्दीन चिश्ती जो हैं वही थे, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल आप देख सकते हैं, निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? तो बाबा फरीद का थे, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा निजामुद्दीन औलिया जो है किसके शिष्य थे, मतलब चेला थे, तो बाबा फरीद के थे, ठीक है। आगे चलेगा महबूब, महबूब ए इलाही, ठीक है, किसे कहा जाता है? तो निजामुद्दीन औलिया को ही कहा जाता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि महबूब ए इलाही किसे कहा जाता है, तो निजामुद्दीन औलिया को, ठीक है। अमीर खुसरो जो हैं किसके शिष्य थे? तो याद रखिए निजामुद्दीन औलिया के ही शिष्य थे, याद रखिएगा अमीर खुसरो। अब अमीर खुसरो की बात हो रही है तो अमीर खुसरो में देखिए किसे हिंद हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है, तो वो है अमीर खुसरो को कहा जाता है। तो अमीर खुसरो का क्या कहते हैं? हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे सवाल अगर पूछे कि निजामुद्दीन औलिया का दरगाह कहाँ स्थित है, तो गया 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 शपूर मतलब दिल्ली में है, याद रखिएगा। गया शपूर नाम है वहाँ पे, याद रखिएगा। शपूर जो है दिल्ली में है, याद रखिएगा। आगे सवाल है गयासुद्दीन तुगलक, सॉरी गयासुद्दीन तुगलक सही बोले, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक को किस किसने कहा था कि अभी दिल्ली दूर है, तो निजामुद्दीन औलिया ने ही कहे थे, याद रखिएगा। तो गयासुद्दीन तुगलक को कहने वाला कौन है कि दिल्ली अभी दूर है मेरे दोस्त, तो निजामुद्दीन औलिया ने, ठीक है। चिश्ती शाखा, यहाँ पे देखिए चिश्ती शाखा के सबसे महान सूफी संत कौन थे? तो सूफी संत सलीम चिश्ती थे, हमेशा ध्यान रखना है। कौन थे? सलीम चिश्ती, हमेशा ध्यान रखिएगा। प्रसिद्ध सूफी संत सलीम चिश्ती रहते थे फतेहपुर सीकरी में रहते थे, जो कि अकबर का फेवरेट जगह है, याद रखिएगा। बहुत ज़्यादा जितने भी महल मंदिर जो भी कहिए, मस्जिद जो भी बनाया है, सब फतेहपुर सीकरी में बनाया है, मकबरा जो कहिए, ठीक है। संस्कृत के पंडितों की सहायता से किसने भागवत गीता एवं योग वशिष्ठ का अनुवाद फारसी में किया है? तो वो याद रखिएगा दारा शिकोह ने किया था, याद रखिएगा। कौन किया है? दारा शिकोह ने। भागवत गीता एवं योग वशिष्ठ का अनुवाद फारसी में कौन किया है? दारा शिकोह ने किया है, याद रखिएगा। आगे सवाल आप देख सकते हैं, भारत में सुरावर्दी सिलसिला के प्रवर्तक कौन है? तो याद रखिएगा बाउद्दीन जाकिरिया। बाउद्दीन जाकिरिया नाम ही है, बाउद्दीन जाकिरिया, ठीक है।
आगे कोशिश करते हैं, आगे देखते हैं। आगे है, यदि हृदय निर्मल है तो धन के संचय और वितरण तथा आरामदेह जीवन बिताने में कोई दोष नहीं है। यह सिद्धांत किस संत का है? तो याद रखिएगा वह है सुरावर्दी संतों का है, याद रखिएगा। सुरावर्दी जो संत थे वही बोले थे। आगे आप देखिए, कादिर सिलसिला की स्थापना किसने किया या किसने की? तो शेख अब्दुल कादिर ने की थी, याद रखिएगा। जैसे ही कादिर की बात होगी तो कादिर तो थे ही, लेकिन कौन कादिर भाई? तो शेख अब्दुल कादिर हैं, है ना, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि फिरोद फिरोद फिरदौशी, सॉरी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, फिरदौशी सिलसिले के सर्वप्रथम सूफी थे। तो फिरदौशी सिलसिले के सर्वप्रथम सूफी कौन थे? तो याद रखिएगा सरफुद्दीन अहमद इवन मखदूम या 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 मनेरी, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं। आगे सवाल बनता है कि सरफुद्दीन अहमद इवन मखदूम याह या मनेरी का कार्य क्षेत्र जो है था क्या? तो बिहार शरीफ है, हमेशा ध्यान रखना है। क्या है? बिहार शरीफ है। आगे सवाल चलते हैं। आगे है कि दारा शिकोह किस सिलसिले से संबंधित थे? तो कादरी से संबंधित है, हमेशा ध्यान रखना है। आगे सवाल है मजाम उल बहरैन किसने लिखा? तो दारा शिकोह ने लिखा था, याद रखिएगा। किसने लिखा? तो मजाम उल बहरैन जो है किसने लिखा? तो दारा शिकोह ने लिखा, याद रखिएगा। आगे चले, आगे सवाल देखिए यहाँ पे क्या है। आगे सवाल है कि भारत में नक्श नक्शबंदी सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? तो याद रखिए ख्वाजा बाकी बिल्ला थे, बिल्ला नाम ही है इनका, ठीक है, बिल्ला थे, हमेशा ध्यान रखना है। आगे चलेंगे। आगे सवाल है अहमद फरूख सरहिंद किसके शिष्य थे? तो ख्वाजा बाकी बिल्ला के थे, हमेशा ध्यान रखना है। किसके थे? अहमद फारूक सरहिंद जो है किसके किसके शिष्य थे? तो ख्वाजा बाकी बिल्ला के थे, हमेशा ध्यान रखना है। आगे सवाल देखते हैं, बहादत उल सुहूद सिद्धांत का जो है का प्रतिपादक किसने किया? तो शेख अहमद सरहिंद ने किया था, हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल है अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही धर्म का खंडन किसने किया? तो याद रखिए शेख अहमद सरहिंद ने किया था। ये बस सुनते जाना है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब पूछा हुआ है, याद रखिएगा। सतरिया सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? शेख अब्दुल्ला सतार थे, याद रखिएगा। आगे सवाल है, आगे सवाल देखिएगा, कलंदरिया सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? तो सूफी संत अब्दुल अजीज मक्की थे, याद रखिएगा। ये सब सुनते जाना, ये सब दोबारा सुनने की आवश्यकता नहीं है, सुनते जाना, ठीक है। मदरिया सिलसिला के प्रवर्तक कौन थे? तो शेख वदीउद्दीन शाह मदार थे, याद रखना है। आगे सवाल देखिएगा, किस सूफी संत ने खुद को अनलहक, ठीक है, मैं ईश्वर हूं, मैं ब्रह्म ब्रह्म हूं घोषित किया है, जिसके कारण मतलब उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। तो वो मंसूर उल हज हज्जाज सॉरी हज्जाज हैं। क्या है? हज्जाज हैं। तो मंसूर अल हज्जाज इनको चढ़ा दिया गया था फांसी पे। सूफी सिलसिलाओं सिलसिलाओं मतलब सिलसिलों या संप्रदाय कहते हैं, में कौन संगीत के विरुद्ध थे? तो याद रखिए नक्शबंदी थे। नक्शबंदी जो थे वो संगीत के विरुद्ध थे, याद रखिएगा। सोचिए विचार कहाँ से उत्पन्न होते हैं, कैसे कैसे। देखिए चिश्ती सिलसिले के किस सूफी को चराग ए देहवली देहवली मतलब दिल्ली का दीपक कहा जाता है? तो याद रखिएगा शेख नास, नासिरुद्दीन को कहा जाता है। दिल्ली का दीपक किसे कहते हैं, ये डायरेक्ट पूछा है, तो शेख नासिरुद्दीन को कहते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे सवाल है कि मध्यकालीन सूफियों में सबसे धनी सूफी थे, तो याद रखिएगा शेख बहाउद्दीन जकारिया थे, याद रखिएगा ये सबसे धनी व्यक्ति थे, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि किस सूफी को बख्तियार काकी मतलब भगवान, भगवान जो होते हैं भगवान या भगवान रोटियों वाला, याद रखिएगा मतलब रोटियों वाला कहा जाता था। बख्तियार काकी मतलब होता है भगवान के रोटी मतलब देने वाला या खिलाने वाला कहा गया है, तो याद रखिएगा ख्वाजा कुतुबुद्दीन को कहा गया है, याद रखना है हमेशा। आगे सवाल देखिए, किस सूफी संत को सुल्तान ए तारिकीन, तारिकीन मतलब सन्यासियों का सुल्तान की उपाधि देता है? तो शेख हमीदुद्दीन नागौरी। देखिए यहाँ पूछा था कि सन्यासियों का सुल्तान किसे कहा गया है, तो शेख हमीदुद्दीन नागौरी को, याद रखिएगा। चाहे पूछ देगा सुल्तान ए तारिकीन, ये पूछा हुआ है SSC का CHSL में ही पूछा हुआ है, याद रखिएगा। आगे सवाल देखिएगा कि दक्षिण भारत में चिश्ती सिलसिले के नींव रखने वाला कौन था? तो शेख बुरा बुरहानुद्दीन गरीब, नाम ही है इनका, बुरा जो है बुरहानुद्दीन गरीब, ठीक है, याद रखिएगा। तो दक्षिण भारत में चिश्ती सिलसिले के नींव रखने वाले यही थे, याद रखना है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि मरीज उल आशिकीन उर्दू शायरी के पहले किताब के सूफी रचयिता हैं कौन? सैयद मोहम्मद गेसु दराज, या याद रखिएगा बंदन बंदा जो है वाज हैं, याद रखेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने किस सूफी संत को शेख उल इस्लाम की उपाधि दी? तो बहाउद्दीन जाकिरिया को दिया था, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि किस सूफी सिलसिले की गतिविधियों का मुख्य केंद्र बिहार था? फिरदौसी का था, हमेशा ध्यान रखना है, फिरदौसी का था, ये ध्यान रखना है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि किस सूफी संत को शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? तो शेख सलीम चिश्ती को की गई थी, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। ये यहाँ पे देखिए सुख सूफिया कलाम जो एक प्रकार के भक्ति संगीत है, विशेषता है, तो कश्मीर का है, याद रखिएगा। क्या है मेरे दोस्त, यहाँ पे देखिएगा सूफिया कलाम जो एक प्रकार का भक्ति संगीत है, विशेषता है तो कश्मीर की है, याद रखिएगा। तो ये इस तरह का आपको oneliner मिलता रहेगा, इसे मॉक टेस्ट के रूप में भी दिया जाएगा, टेंशन ना लेंगे। और 50 क्वेश्चन डेली चलने वाला है, तो आप तैयार रहिए और फटाफट करने की कोशिश करिए। ओके, तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करेंगे, सपोर्ट करेंगे, क्योंकि मैं 100% वादा करता हूँ कि जो मैं जीके पढ़ा रहा हूँ वो क्वेश्चन मिलेगा तो मिलेगा, क्योंकि मैं जितने भी प्रकाशन है उसका प्रैक्टिस करवाता हूँ, इसलिए मैं जाना जाता हूँ Nalin academy bihar ssc के नाम से। प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर करेंगे।